दोस्तों, क्या आपका पैन कार्ड खो गया है और अब आप नया पैन कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं? तो आज हम आपको बताएंगे कि आपका खोया हुआ पैन कार्ड फिर से आप किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हैं। उससे पहले आपको आपके पैन कार्ड में ईमेल आईडी लिंक करना होगा। क्रोम ब्राउजर में टिन NSDL सर्च करेंगे। सबसे ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। एक और बार कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। लेफ्ट साइड में पेन न्यू फैसिलिटी के ऊपर क्लिक करेंगे। उसमें सबसे पहला option mobile number email ID update का है, उसे सिलेक्ट करेंगे। ऊपर अपना पैन कार्ड नंबर लिखेंगे, नीचे आधार नंबर लिखेंगे। इसके बाद यहां से अपने जन्म तारीख का महीना और यहां पर जन्म तारीख का साल दर्ज करेंगे। नीचे की तरफ जाएंगे और चेक बॉक्स के ऊपर ठीक करेंगे। कंटिन्यू विद ई केवाईसी के ऊपर क्लिक करेंगे। आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया है, उसे दर्ज करेंगे और सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। नीचे यस को सेलेक्ट करेंगे। यहां पर जो आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अपडेट करना चाहते हैं दर्ज करेंगे और सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, इसे आप डाउनलोड करके सेव कर लेंगे। मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी अपडेट होने के लिए कम से कम 24 घंटे का समय लगता है। ऊपर 15 अंकों के एक्नॉलेजमेंट नंबर का उपयोग करके आप अपना पैन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम आपको पैन कार्ड डाउनलोड करके बताएंगे। गूगल में NSDL PAN card download search करेंगे। गेट ई पैन कार्ड इसके ऊपर सिलेक्ट करेंगे। सबसे पहले अपना पैन कार्ड नंबर दर्ज करेंगे, उसके नीचे अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, आपकी डेट ऑफ बर्थ का महीना सिलेक्ट करेंगे और फिर डेट ऑफ बर्थ का ईयर दर्ज कर लेंगे। यहाँ चेक बॉक्स के ऊपर टिक करेंगे। उसके बाद नीचे I am not robot के ऊपर टिक करेंगे। अब सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं कि आपका पैन कार्ड नंबर और जो अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अपडेट के लिए डाला था वह अपडेट हो चुका है। ओटीपी के लिए मोबाइल नंबर को सेलेक्ट कर लेंगे, नीचे चेक बॉक्स के ऊपर टिक करेंगे और जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर पर प्राप्त ओटीपी को दर्ज करेंगे, नीचे वैलिडेट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। बारकोड के द्वारा पेमेंट करने के लिए पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। नीचे की तरफ जाएंगे और आप देखेंगे कि पैन कार्ड डाउनलोड करने के लिए आठ रुपये का पेमेंट आपको करना पड़ेगा।
I agree के ऊपर क्लिक करेंगे और नीचे प्रोसीड टू पेमेंट बटन पर क्लिक करेंगे। पे कंफर्म इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से इस बारकोड को स्कैन करके पेमेंट सक्सेसफुल करेंगे। पेमेंट करने के बाद पैन कार्ड का पीडीएफ आपके ईमेल आईडी पर आएगा जिसे आप डाउनलोड कर लेंगे।